हेलो प्रिय छात्रों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं CTET exam July 2020 के लिए, mp tet varg 3 एग्जाम के लिए पर्यावरण अध्ययन के महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट 1000 क्वेश्चन Model Paper 7। अगर आप CTET MP TET varg 3 की तैयारी कर रहे हैं तो 5 जुलाई से पहले वीडियो को जरूर देखें। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो आज का। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, स्क्रीन पर आप यहाँ पर देख रहे हैं, पर्यावरण के जैविक कारक कौन है? जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का करेक्ट आंसर क्या होगा? उत्पादक, उपभोक्ता, अपघटनकर्ता, उपरोक्त सभी। अगर आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 4, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर आज का क्वेश्चन नंबर सेकंड, अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है। आंसर जानते हैं तो जल्दी से आप लोग कमेंट कर दें। Very very most important question है क्वेश्चन नंबर सेकंड, संक्रमिका एक्टॉन के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? क्वेश्चन नंबर सेकंड का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर सेकंड का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा, यह दो अलग अलग पारिस्थितिक प्राणियों का संगम बिंदु होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर थर्ड, अपघटन करता है, जल्दी से कमेंट करें सही आंसर क्या होगा? पशु, जीवाणु, कवक, जीवाणु और कवक दोनों। क्वेश्चन नंबर थर्ड का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर 4 होगा, जीवाणु और कवक दोनों करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 4 है स्क्रीन पर, जल्दी से कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है। निम्न में से कौन पर्यावरण के अजैविक कारक नहीं है? जल, हवा, पौधे, भूमि। कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 4 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर 3, पौधे। नोट कर लें, क्वेश्चन नंबर 4 का करेक्ट आंसर होगा आपका थर्ड। क्वेश्चन नंबर 5 है स्क्रीन पर, कमेंट जरूर करें सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 5 है स्क्रीन पर, पर्यावरण के संदर्भ में शब्द गंदा दर्जन किस शब्द को संदर्भित करता है? क्वेश्चन नंबर 5 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर थर्ड, 12 सतत जैविक प्रदूषण। क्वेश्चन नंबर सिक्स, सिक्स है स्क्रीन पर, आंसर जानते हैं तो कमेंट करें। Very very most important question है, एग्जाम में आने की प्रबल संभावना है। निम्न में से किस जीव को किसानों का मित्र कहा जाता है? कमेंट करें। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर 3, केंचुआ को किसानों का मित्र कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 7 है स्क्रीन पर, अच्छा क्वेश्चन है, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 7, जीवमंडल के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? क्वेश्चन नंबर 7 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर थर्ड होगा। नोट कर लें, जीवों जीव मंडल में एक समान रूप से उपस्थित होते हैं। यह कथन कैसा है? गलत है। जीव सभी एक समान रूप से उपस्थित नहीं होते हैं, इसलिए करेक्ट आंसर होगा option number third. Next question है स्क्रीन पर, question number eight, very very most important question exam में आ सकता है बिल्कुल। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? Very very most important question है, करेक्ट आंसर होगा आपका विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है बच्चों। क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर थर्ड, पाँच जून को। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर, अच्छा क्वेश्चन है, आप आंसर जानते हैं तो कमेंट जरूर करेंगे, ठीक है। कार्बन क्वेश्चन को समझ ले पहले, कार्बन क्रेडिट क्या है? क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा, नोट कर लें। यह कार्बन उत्सर्जन की अनुमति दी और वास्तव में उत्सर्जित कार्बन के बीच का अंतर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर, question number ten, very very most और आसान क्वेश्चन है, सभी छात्र सही आंसर देंगे। ध्वनि प्रदूषण से होने वाली प्रमुख समस्या क्या है? डायरिया, कालरा, ट्यूबरक्यूलोसिस, बहरापन। क्वेश्चन नंबर टेन का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर, बहरापन आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है स्क्रीन पर, जल्दी से कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। Very very most important question है, मूंगे के व्यंजन का अर्थ क्या होता है? क्वेश्चन नंबर ग्यारह का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा, जलवायु परिवर्तन के कारण मूंगे रंग और चमक में होने वाला परिवर्तन मूंगे व्यंजन का अर्थ होता है। क्वेश्चन नंबर बारह है स्क्रीन पर, very very most important question है, एग्जाम में आ सकता है, ठीक है, कमेंट करें। पर्यावरण में ऊर्जा का प्रमुख स्रोत क्या है? अगर आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर बारह का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर फोर होगा सूर्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर आज का question number thirteen, very very most important question है, अगर आंसर जानते हैं तो आप लोग कमेंट जरूर करेंगे। Global warming C O two C H four C F C S N two O का सापेक्षित भूमिका क्या होती है ग्लोबल वार्मिंग में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, क्रमशः साठ बीस चौदह छः परसेंट, ठीक है, सेकंड ऑप्शन आपका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है स्क्रीन पर, जल्दी से कमेंट करें, अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है। पृथ्वी का इकहत्तर प्रतिशत भाग किससे ढका हुआ है? भूमि, हवा, बादल या जल। क्वेश्चन नंबर चौदह का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर फोर होगा, पृथ्वी का इकहत्तर प्रतिशत भाग आपका जल से ढका हुआ है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है स्क्रीन पर, आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट करें, अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है, ठीक है।
निम्न में से किसे गैसीय प्रदूषकों को नियंत्रित करने के लिए उपयोग किया जा सकता है? क्वेश्चन नंबर 15 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर थर्ड, अवशोषण। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर आज का क्वेश्चन नंबर 16, very very most important question है, एग्जाम में आ सकता है। हमारे देश में वन महोत्सव मनाया जाता है, कमेंट करके बताएं क्वेश्चन नंबर 16 का करेक्ट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 16 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 4, हमारे देश में वन महोत्सव आपका 1 जुलाई को मनाया जाता है। अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है। क्वेश्चन नंबर 17, very very most important question है, उच्च जैविक ऑक्सीजन मांग बीओडी क्या इंगित करता है? क्वेश्चन नंबर 17 का करेक्ट आंसर क्या होगा? आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर 17 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा, माइक्रोबियल प्रदूषण का उच्च स्तर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर आज का क्वेश्चन नंबर 18, ओजोन परत के क्षरण से होने वाली प्रमुख समस्या क्या है? अगर आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट करें, very very most important question है। क्वेश्चन नंबर 18 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर थर्ड होगा, पराबैंगनी किरणों का पृथ्वी की सतह तक पहुंचना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर आज का क्वेश्चन नंबर 19 एग्जाम में आ सकता है, अच्छा क्वेश्चन है, very very most important question है। किसी भू क्षेत्र में कितने प्रतिशत वनों के लिए होना चाहिए? क्वेश्चन नंबर 19 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर 4 होगा, 33%। नोट कर लें, 19 का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर 4। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 20, अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। निम्न में से कौन सी ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए सबसे ज़्यादा जिम्मेदार है? Carbon dioxide, carbon monoxide, chlorofluorocarbon, sulphur dioxide. Question number 20 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका option number first, carbon dioxide. Next question देख लेते हैं स्क्रीन पर आज का क्वेश्चन नंबर 21, अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है। दोस्तों आंसर जानते हैं तो आप लोग कमेंट जरूर करेंगे। जैव विविधता हॉटस्पॉट को किस आधार पर विश्लेषित किया जाता है? अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है, जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर 21 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? स्थानिक फूल पौधे और खतरों के आधार पर, स्थानिक फूल पादपों के आधार पर, फूल वाले पौधों की प्रजातियों के आधार पर, उपरोक्त में से कोई नहीं। जल्दी से कमेंट करें क्वेश्चन नंबर 21 का करेक्ट आंसर क्या होगा। यह यूपी टेट, सी टेट और रीट में अक्सर रिपीट होता है क्वेश्चन, तो एमपी टेट की किसी ना किसी सेट में देखने को मिल सकता है। जल्दी से कमेंट करें क्वेश्चन नंबर 21 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा। 21 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा, स्थानिक फूल पौधे और खतरों के आधार पर। नोट कर लें, जैव विविधता हॉटस्पॉट को किस आधार पर विश्लेषित किया जाता है? स्थानिक फूल पौधे और खतरों के आधार पर। दोस्तों अगर आप CTET, MP TET varg 3, REET, Punjab TET, S TET, Haryana TET, Rajasthan TET, super TET और केवीएस की तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल के सदस्य बन जाएं। सदस्य बनने के लिए आप सभी लोग वीडियो को आप लोगों को पूरा देखना है, यहाँ से जो भी जानकारी आपको मिलता है, जो भी नॉलेज मिलता है उसे आप अच्छे से नोट करें। एग्जाम में आपको हेल्पफुल हेल्प मिलेगी, ठीक है, क्योंकि हम जितने भी क्वेश्चन रखते हैं Model Paper में सारे एग्जाम ओरिएंटेड होते हैं, एग्जाम से लिए जाते हैं, इनकी कहीं ना कहीं रिपीटेशन की गुंजाइश बनती है, इसलिए एक एक क्वेश्चन की वैल्यू करें। हो सकता है कि आपका एक या दो नंबर हमारे Model Paper से बढ़ जाए, क्योंकि हर एक Model Paper खुद अपने आप में विशेषता है कि महत्वपूर्ण है, ठीक है। धन्यवाद।